आयुर्वेद में triphala महत्वपूर्ण जड़ी बूटियों में से एक है। तीन फलों से निर्मित ये triphala का चूर्ण हमारे स्वास्थ्य के लिए बेहद लाभकारी है। वहीं अगर वजन कम करना हो या हेल्दी ड्रिंक्स बनाना हो तो शहद का इस्तेमाल हर भारतीय के घर में किया जाता है। शहद के अंदर protein, fibre, calcium, iron, phosphorus, sodium, zinc, copper, selenium, vitamin C आदि पोषक तत्व मौजूद होते हैं। वहीं triphala के अंदर antioxidant, antibacterial, anti inflammatory, anti microbial गुण पाए जाते हैं। ऐसे में इन दोनों का सेवन यदि एक साथ किया जाए तो सेहत को कई फायदे हो सकते हैं। आप कह सकते हैं कि triphala सोने पर सुहागे की तरह काम करेगा। आज का हमारा वीडियो दोनों को एक साथ सेवन करने पर है। आज हम आपको अपने वीडियो के माध्यम से ये बताएंगे कि शहद और triphala का एक साथ सेवन करने से सेहत को क्या-क्या फायदे हो सकते हैं। साथ ही अगर इसका कोई नुकसान है तो उस पर भी एक नज़र ज़रूर डालेंगे। सबसे पहले बात करते हैं भूख न लगने की। अगर आपको भूख नहीं लगती या आप भूख बढ़ाने के लिए कोशिश कर रहे हैं तो भूख बढ़ाने के लिए triphala churna और शहद आपके बेहद काम आ सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि triphala के उपयोग से पाचन क्रिया को न केवल अच्छा बनाया जा सकता है बल्कि भोजन के अवशोषण के लिए ये बेहद मददगार साबित हो सकता है। इसके अलावा इन दोनों के सेवन से आसानी से मल त्यागने में मदद मिलती है। इसके अलावा ये triphala भूख बढ़ाने में भी उपयोगी है। ऐसे में triphala आपके पुराने से पुराने कब्ज को ख़त्म करने में काफ़ी हद तक सहायक है। ऐसे में आप शहद और triphala के चूर्ण को एक साथ मिलाकर सेवन कर सकते हैं। एनीमिया यानी कि खून की कमी। अगर एनीमिया की बात करें तो जब शरीर में रेड ब्लड सेल्स यानी कि आरबीसी की कमी हो जाती है तो शरीर खून की कमी यानी एनीमिया की समस्या का शिकार हो जाता है। ऐसे में बता दें कि triphala और शहद शरीर में न केवल रेड ब्लड सेल्स को बढ़ाने में उपयोगी है बल्कि triphala churna हीमोग्लोबिन को भी बढ़ाने में काफ़ी मददगार है। वहीं शहद भी शरीर में खून को बढ़ाने में काफ़ी काम आ सकता है। मधुमेह के रोगियों के लिए triphala कितना कारगर है? triphala और शहद दोनों के सेवन से मधुमेह से बचाव किया जा सकता है। दरअसल triphala के सेवन से ब्लड ग्लूकोज स्तर में कमी आ सकती है। वहीं शहद भी मधुमेह रोगियों के लिए बेहद उपयोगी है। ऐसे में triphala churna और शहद दोनों के सेवन से खून में ग्लूकोज के स्तर को कम किया जा सकता है। हालांकि रोगियों में इस मिश्रण को अपनी डाइट में जोड़ने से पहले एक बार अपने विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक की सलाह जरूर ले लें।
वजन की बात करें तो triphala churna और शहद के उपयोग से वजन नियंत्रित किया जा सकता है। triphala churna के सेवन से चर्बी को नियंत्रित किया जा सकता है, वहीं ये शरीर में अतिरिक्त कैलोरी को बर्न कर सकता है। यूं तो शहद का सेवन भी आमतौर पर वजन को कम करने में किया जाता है, क्योंकि शहद में एंटी obesity गुण मौजूद होते हैं जो वजन को नियंत्रित करने के लिए काफ़ी उपयोगी हैं। जब दोनों एक साथ मिल जाते हैं तो इनकी शक्ति दोगुनी हो जाती है और वजन को कम करने में ये अपना दुगना प्रभाव दिखाते हैं। त्वचा के लिए कितना उपयोगी है? triphala churna और शहद त्वचा को कई समस्याओं से दूर रख सकता है। triphala में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो बैक्टीरियल संक्रमण से बचाव में उपयोगी हैं। इसके अलावा इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी पाए जाते हैं जो त्वचा से जुड़ी सूजन को कम करने में आपके काफ़ी काम आ सकते हैं। इसके सेवन से एजिंग की समस्या को भी दूर किया जा सकता है। क्या अगर इन दोनों को साथ में लेते हैं तो इसका कोई नुकसान भी है? आइए एक नज़र इस पर भी डाल लेते हैं। अगर triphala और शहद का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल आप करते हैं तो इसके नुकसान देखने में आ सकते हैं। इनकी अधिकता से दस्त की समस्या हो सकती है। गर्भावस्था के दौरान इसको लेने में सावधानी बरतें, अपने चिकित्सक से परामर्श लेकर ही आप ये प्रयोग करें। किसी किसी को इन दोनों के सेवन से एलर्जी की समस्या भी हो सकती है। जिसको भी इस तरह की कोई एलर्जी की समस्या है वो इन दोनों को एक साथ भूल कर भी ना लें। इस जानकारी से आपको पता चलता होगा कि यूं तो शहद और triphala दोनों सेहत के लिए बहुत फायदेमंद हैं, लेकिन जब ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा का सेवन आपके शरीर में हो जाता है तो ऐसे में ये आपके लिए बीमारी का कारण बन सकता है। इसलिए ज़रूरी है कि अगर आप किसी भी चीज़ का सेवन करते हैं तो अपने विशेषज्ञ की राय एक बार ज़रूर ले लें। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करके चैनल को subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।